हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. क्या आपके iPhone में wifi connect nahi ho raha hai तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें, कैसे सॉल्व करें, आइए जानते हैं। तो देखिए, सबसे पहला तरीका, यहाँ पर आपको सेटिंग्स में चले जाना है अपने आईफोन की, और इसके बाद आप यहाँ पर चले जाएं मोबाइल सर्विसेज, या फिर आपको सेलुलर का ऑप्शन होगा, ठीक है, आप उस पर क्लिक कर लें। इसके बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करें, बिल्कुल नीचे चले जाएं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा वाईफाई असिस्ट का। हो सकता है इसी तरीके से आपका भी यहाँ पर ब्लर हो, थोड़ा सा डल हो, ग्रे आउट हो। तो आपको क्या करना है, अपना मोबाइल डेटा ऑन कर लेना है। मोबाइल डेटा ऊपर से ऑन कर लें। इसके बाद यहाँ से अब आप इसे ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। देखिए ऑफ हो गया। अब आप अपना मोबाइल डेटा अपने कंट्रोल पैनल से बंद कर दें, ठीक है। इसके बाद आप अपने वाईफाई को कनेक्ट करने का ट्राई कीजिए, कनेक्ट हो रहा है या फिर नहीं, ठीक है। अगर अभी भी कनेक्ट नहीं हो रहा है तो यहाँ पर ये दूसरा तरीका, तो इसके लिए आपको यहाँ पर अपने, अ, नोटिफिकेशन बार यानी कंट्रोल पैनल को नीचे लाना है और यहाँ पर आप अपना वाईफाई बंद कर दें, ऑफ कर दें और यहाँ पर एयरप्लेन मोड को ऑन कर लें, ठीक है। इस तरीके से एयरप्लेन मोड ऑन कर लें। एयरप्लेन मोड ऑन करने के बाद यहाँ पर आपको सेटिंग्स में जाना है, फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाएं और नीचे की तरफ जाएं। यहाँ पर आप देख पाएंगे प्रिवेसी एंड सिक्योरिटी, इस पे क्लिक करें। अब इसके बाद सबसे ऊपर है लोकेशन सर्विसेज, इस पे क्लिक करें और नीचे की तरफ चले जाएं, बिल्कुल नीचे स्क्रॉल कर लें। यहाँ पर है सिस्टम सर्विसेज, इसे ओपन कर लें और इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा नेटवर्किंग एंड वायरलेस का, तो आपको इसे ऑफ कर देना है, यहाँ पर टर्न ऑफ कर दे, ठीक है। इसे बंद करने के बाद आपको क्या करना है, अपने फोन को रीस्टार्ट कर लेना है या फिर आप स्विच ऑफ कर लें अपने फोन को, यहाँ पर स्लाइड टू पावर ऑफ करके स्विच ऑफ कर लें और, और स्विच ऑफ करने के बाद फोन को वापस से ऑन करें, चालू कर लें। इसके बाद आप सेटिंग्स में वापस जाएं और नीचे की तरफ जाएं, वापस से वहां आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में जाना है और लोकेशन सर्विस में जाएं। वैसे ही आप सिस्टम सर्विसेज में जाएं और यहाँ पर नेटवर्किंग या वायरलेस जो आपने ऑफ किया था, बंद किया था, आप उसे चालू कर लें। चालू करने के बाद यहाँ पर आप, अ, कंट्रोल पैनल से अपने एयरप्लेन मोड को यहाँ पर बंद कर लें और वाईफाई को यहाँ पर ऑन कर लें। इसके बाद अपनी सेटिंग्स में जाएं और wifi connect करके देखें कि वाईफाई आपका कनेक्ट हो रहा है या फिर नहीं। आप यहाँ से अपने वाईफाई को कनेक्ट कर लें, ठीक है। अब अगर अभी भी wifi connect nahi ho raha hai तो यहाँ पर ये आखिरी तरीका, इसके लिए आपको सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आप नीचे आए जनरल के ऑप्शन पे और बिल्कुल नीचे आपको यहाँ पर दिखाई देगा ट्रांसफर और रीसेट आईफोन, इस पे क्लिक कर ले। डरिए मत, आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा, वीडियो फोटो कुछ भी लॉस नहीं होगा, बेफिक्र रहिए। आपको यहाँ पर रीसेट पे क्लिक करना है। इसके बाद इस तरीके के आपको ऑप्शंस नजर आ जाएंगे, तो आपको यहाँ पर रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप अपने फ़ोन का पासवर्ड डाल दें और यहाँ पर रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स पे क्लिक करके अपनी नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट कर लें। इससे आपकी वाईफाई की जो भी नेटवर्क सेटिंग होगी, इंटरनेट की जो भी नेटवर्क सेटिंग होगी, वो रीसेट हो जाएगी, डिफॉल्ट में आ जाएगी, सही हो जाएगी। और इसके बाद आप wifi connect कीजिए, आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। बाय बाय।